हाय, पाप कर्मों का फल सबको एक ना एक दिन जरूर भुगतना पड़ता है। अब आपने इतना बड़का पाप किए हो, भुगतना तो बहुत ज्यादा पड़ेगा। तो Bakhtiar Khilji एक एक करके नालंदा, विक्रमशिला और ओदंतपुरी को तबाह करके Bengal की तरफ बढ़ रहे थे। उस समय Bengal को रूल कर रहे थे सेन डायनास्टी के राजा लक्ष्मण सेन। अठारह घुड़सवारों के साथ Khilji के आक्रमण की बात सुनते ही बुजुर्ग राजा लक्ष्मण सेन अपने राज्य छोड़ के भाग जाते हैं और इसी के साथ ही बिना युद्ध किए ही पूरा Bengal Bakhtiar Khilji के हाथों में चला जाता है। Bengal में सक्सेस मिलने के बाद अब उसकी महत्वाकांक्षा जागी तिब्बत पर हमला करने का। मकसद था दो, बौद्ध मंदिरों की खजाने को जब्त करना और Bengal तिब्बत ट्रेड रूट पर कंट्रोल पाना। लेकिन यहाँ एक प्रॉब्लम था, उस समय Bengal और तिब्बत के बीच में पड़ता था कामरूप, तो अगर तिब्बत को इन्वेट करना है तो कामरूप से ही जाना पड़ेगा। इसीलिए Khilji ने कामरूप के Raja Prithu राय के साथ एक अलायंस बनाने के लिए कामरूप पर एक दूत भेजे। Raja Prithu ने Khilji को रिप्लाई दिया कि यार मैं भी वही सोच रहा था कि एक दिन तिब्बत पर हमला करूंगा, ठीक है मुझे एक यार मिल गया तो चलो फिर साथ मिलकर तिब्बत को इन्वेट करते हैं। अंत में राजा ने एक सलाह भी दी कि अभी बरसात का मौसम है तो अपने इन्वेशन को कुछ महीने के लिए रोक दो। पर Khilji जैसा आक्रांता रुकने वाले कहाँ थे, वह ऑलरेडी सिलीगुड़ी पर तंबू गाड़ चुके थे। वहां पर Khilji को एक मेच सरदार मिला लोकल गाइड के तौर पे, जो Khilji को भूटान से होते हुए तिब्बत का रास्ता बता सकता है कामरूप को अवॉइड करके। Khilji ने उन्हें और उनके पूरे कबीले को इस्लाम में कन्वर्ट कर दिया और उनका नाम रख दिया अली मेच। अब अली मेच के दिखाए गए रास्ते से Khilji साउथ तिब्बत तक तो पहुंच गया, वहां पर अपना टैलेंट भी दिखाया, लेकिन खराब मौसम, शॉर्टेज ऑफ सप्लाई और लगातार नेटिव रेजिस्टेंस के वजह से Khilji को रिट्रीट करना पड़ा। अब अली मेच तो कब का साथ छोड़ दिया, ऊपर से इतनी खराब मौसम में पता भी नहीं चल रहा कि किस रास्ते से आया था, अभी हम हैं कहाँ पर वो भी नहीं पता। ऊपर से शॉर्टेज ऑफ सप्लाई की वजह से सेना में भूखमरी की हालात था। एक वक्त तो ऐसा आया जब अपने कुछ घोड़ों को भी मारा गया भूख मिटाने के लिए। तो इस मोमेंट पर वापस लौटने का केवल एक ही रास्ता है, थ्रू कामरूप, जो थोड़ा डेंजरस भी है, क्योंकि इतने संख्यक सैनिकों को लेकर कामरूप में घुसने से अगर कामरूप की सेना को ये लगे कि हम कामरूप पर ही हमला कर रहे हैं, फिर तो सब खत्म हो जाएगा। खैर, Khilji के इसी शंका के बीच Raja Prithu ने Khilji को अपने टेरिटरी में से गुजरने का अनुमति दिया। बस अब Khilji का सारा टेंशन खत्म। पर उसको ये नहीं पता था कि नालंदा की बदले की आग Raja Prithu के अंदर जल रहा है। Raja Prithu ने Khilji को कामरूप के और अंदर तक आने दिया और उसके खिलाफ स्कॉर्च अर्थ पॉलिसी को अपनाया, जिससे Khilji अपने भूखे प्यासे आर्मी को रिप्लेनिश न कर पाए। मतलब अपने बहुत सारे गांव को खाली कर दिया गया और वहां के सारे रिसोर्सेज को नष्ट कर दिया गया, मतलब खेतों को जला दिया गया और पानी में जहर मिला दिया गया, जिससे इन्वेडर्स को किसी भी तरह का सहायता ना मिले। इससे क्या हुआ, Khilji जितना आगे बढ़ता गया उसके सप्लाई एकदम ना के बराबर हो गया। भूखे प्यासे Khilji की सेना खाने के लिए तड़प रहे थे। जब Khilji के सैनिकों की हालत और बदतर हो गया, तब Raja Prithu ने उन पर फुल स्केल अटैक लॉन्च किया। Khilji के बहुत सारे सैनिक इस हमले में मारे गए।
अंत में क्या हुआ, Khilji समेत बचे कुचे सैनिक अपनी जान बचाने के लिए सिलीगुड़ी की तरफ भागने लगे। अब बीच में पड़ता था एक नदी और नदी के ऊपर था एक पुल। पृथु ने उस पुल को भी तोड़ दिया। अब Khilji के सामने दो ही विकल्प थे, जैसे तैसे करके इस नदी को पार करे या कामरूप के घातक हमले का सामना करे। Khilji थर्ड ऑप्शन को चुनते हैं, मतलब Raja Prithu के सामने सरेंडर करते हैं और ऐसे ही Raja Prithu नालंदा में हुई एट्रोसिटीज का बदला ले पाते हैं। Raja Prithu का हमला कितना भयानक था, इसका अंदाजा हम इसी बात से लगा सकते हैं कि Khilji के 12,000 घुड़सवारों और 20,000 इन्फेंट्री में से केवल 100-200 लोग ही जिंदा बच निकले थे। इसके बाद Raja Prithu और भी कई सालों तक कामरूप पर राज करते हैं। कहा जाता है कि इसी बीच गियासुद्दीन बलबन ने भी कामरूप को इन्वेड किया था, लेकिन बाद में Raja Prithu ने उनको सक्सेसफुली अपने राज्य से खदेड़ने में सक्षम हुआ था। कहा जाता है कि साल 1228 में इल्तुतमिश के बेटे नासिरुद्दीन महमूद के साथ हुई एक लड़ाई में उनका मृत्यु हो जाता है। नालंदा से कामरूप तक इस जर्नी का लेगेसी बहुत आयरॉनिकल है। एक इंसान जिसने हमारे कल्चर को खत्म करने में लगा हुआ था, उसके नाम पर आज एक शहर का नाम रखा गया है, जबकि दूसरा इंसान जिन्होंने हमारी कल्चर को प्रोटेक्ट किया, उनका नाम कोई नहीं जानता। अब इससे मुझे कोई तकलीफ नहीं है। यहूदियों के लिए हिटलर और आर्मेनियंस के लिए एनवर पाशा प्यारा हो ही सकता है। तकलीफ मुझे इस चीज से है कि कुछ चोमू पॉलिटिशियंस इस मैटर पर सेकुलरिज्म का धब्बा लगाता है। तो मुझे नाम से कोई प्रॉब्लम नहीं है, जो हो गया सो हो गया। गवर्नमेंट से मेरा यही रिक्वेस्ट है कि Raja Prithu राय को स्कूल सिलेबस में इंक्लूड करे, जिससे पूरा भारत इस महान योद्धा के बारे में जान सके। तो ये थी आज का video. उम्मीद करता हूँ आप सबको ये video पसंद आएगी। Thanks for watching.